और क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, एमओ, एमओ का एक ही क्वेश्चन है, है ना, मैकेनिकल ऑपरेशन की मैं बात कर रहा हूँ। मैकेनिकल ऑपरेशन से क्वेश्चन इतने नहीं पूछे गए हैं। एक क्वेश्चन यहाँ पर है मेरे पास, अगर आपको पता हो तो बताइए कितने क्वेश्चन पूछे गए थे मैकेनिकल ऑपरेशन से। ये था कांस्टेंट रेट फिल्ट्रेशन पर based question, constant rate filtration, constant rate filtration पर बेस्ड एक क्वेश्चन हमें पूछा गया था कि 120 metre cube volume of filtrate collect होने के लिए, है ना, वॉल्यूम ऑफ फिल्ट्रेट की मैं अगर बात करूं, volume of filtrate 120 metre cube volume of filtrate connect collect होने के लिए कितना टाइम लग रहा है, 1 मिनट। देन उसके बाद वॉल्यूम ऑफ फिल्ट्रेट 240 कलेक्ट होने के लिए कितना टाइम लग रहा है, 2 मिनट। और यहाँ पर हमें डेल्टा पी वन गिवन है, तब प्रेशर ड्रॉप जो है फर्स्ट केस में 10 किलो पास्कल है, सेकंड केस में मतलब 2 मिनट में जब 240 metre cube volume of filtrate collect हो रहा है उस केस में आपको डेल्टा पी जो है कैलकुलेट करना है। कैसे सॉल्व करोगे इस क्वेश्चन को? कांस्टेंट रेट फिल्ट्रेशन है, है ना, कांस्टेंट रेट फिल्ट्रेशन। तो कांस्टेंट रेट फिल्ट्रेशन के लिए देखिए आप कैसे लिखोगे, टी जो मतलब मैं डायरेक्टली अगर इक्वेशन लिखूं तो K T equal to K C into V square upon of two into V upon of Q naught, ये इक्वेशन मैंने लिख दी है। देखिए इक्वेशन आपको पता होगी कहाँ से आती है। जो इक्वेशन आपकी रहती है D T by D V, D T by D V is equal to K C into V plus of one upon of Q naught. इसको जब आप इंटीग्रेट करते हो with respect to D T and D V तो ये इक्वेशन आपको मिल जाती है ना। इसमें जो के सी है ना, ये के सी की वैल्यू देखिए क्या है, K C equal to mu into alpha into C upon A square into delta P. तो ये वैल्यू यहाँ पर के सी की वैल्यू का आपको ध्यान रखना है, ऐसा नहीं कि directly T directly proportional to V आप कर दो, है ना। तो ये जो सेकंड पार्ट है ये मैं फिल्टर मीडियम रेजिस्टेंस ये जो है नेग्लेक्ट कंसिडर करूंगा। Filter medium resistance resistance is negligible. जब आप कांस्टेंट रेट फिल्ट्रेशन की बात करते हो तो फिल्टर मीडियम रेजिस्टेंस को आप नेग्लिजिबल कंसिडर कर लेते हो, तो अल्टीमेटली आपको इक्वेशन क्या मिल जाती है, T is equal to K C into V square upon of two. इस के सी की वैल्यू पुट कर देता हूं मैं, mu into alpha into C upon of A square into delta P into V square upon of two, equation मिल गई। अब यहाँ पर आप देखो कि टाइम जो है वो किसके किसके प्रोपोर्शनल है। मैं क्वेश्चन में वॉल्यूम गिवन है।
हमें क्वेश्चन में वॉल्यूम गिवन है, हमें क्वेश्चन में डेल्टा पी गिवन है और टाइम गिवन है, इन्हीं तीन टर्म की हम लोग बात करेंगे। तो T is directly proportional to V square and indirectly proportional to delta P. तो ये रिलेशन में पता चल गया, ये रिलेशन आपको अगर पता है तो आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। T one upon of T two is equal to V one square upon of V two square into of delta P two upon of delta P one. तो यहाँ पर सारी वैल्यूज पुट कर दो, one by two into one twenty upon of two forty into of delta P two upon of ten. तो यहाँ से जब आप सोल्व करते हो तो one by two, one by four, then ये कैंसिल आउट हो जाएगा one by two and one by one by two, तो आपको मिलेगा remaining delta P two is equal to two into ten, मतलब ट्वेंटी, ट्वेंटी किलो पास्कल। तो ट्वेंटी, ट्वेंटी किलो पास्कल जो है करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का। ओके, तो ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन था हमारा ये। नेक्स्ट।